हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे मुल्तान सुल्तान वर्सेस पेशावर जालिम के बीच जो क्वालिफायर मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में। और दोस्तों दोनों टीम्स के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे और स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन भी देखेंगे दोस्तों। तो मुल्तान सुल्तान की बात करें तो पॉइंट्स टेबल पर एक नंबर पर है और बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में है, और वहीं पेशावर जालिम दोस्तों दूसरे नंबर पर है। लेकिन इस मुकाबले में आप सभी को सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन हो रही होगी बॉलिंग सेक्शन में, क्योंकि दोनों टीम्स के कुछ ही बैट्समैन अच्छे फॉर्म में हैं लेकिन बॉलर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे फॉर्म में हैं। तो कैसी टीम कॉम्बिनेशन बनानी है पूरी जानेंगे। तो अब गौर कीजिएगा दोस्तों, ये जो मुकाबला है चौदह मार्च को खेला जाएगा नेशनल स्टेडियम कराची में, जो कि दोस्तों कराची का ये ग्राउंड है। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों इस ग्राउंड की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो दोस्तों ये जो पिच रिपोर्ट अभी हम लोग देख रहे हैं ये बिल्कुल इसी सीजन का पिच रिपोर्ट है। अभी तक सात मुकाबले खेले गए हैं इस सीजन, जिसमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम तीन मुकाबले जीती है और चेस करने वाली टीम चार मुकाबले। तो स्टार्टिंग में दोस्तों यहाँ पर जब टूर्नामेंट स्टार्ट हुआ था तो जब इस ग्राउंड पर खेला गया था दोस्तों, तो ये देखने को मिल रहा था कि चेस करने वाली टीम ज़्यादातर मुकाबले जीत रही थी। लेकिन रिसेंट में यही देखने को मिल रहा है कि जो टीम पहले बैटिंग कर रही है वो दोस्तों जीत ले रही है। तो यहाँ पर एवरेज स्कोर दोस्तों जो इस सीजन का रहा है इस ग्राउंड पर एक सौ पैंसठ रन का, हाईएस्ट स्कोर दोस्तों यहाँ पर मुल्तान ने बनाया हुआ है 189 रन का, और लोएस्ट स्कोर क्वेटा ग्लेडिएटर दोस्तों पिछले ही मुकाबले में इस ग्राउंड पर 106 रन पर ऑल आउट हो गए थे। स्कोरिंग पैटर्न देखिएगा तो दोस्तों इस ग्राउंड पर डेढ़ सौ के नीचे मात्र एक ही बार मुकाबला हुआ है, 150 और 170 के बीच में दो बार, 170 और 190 के बीच में चार बार दोस्तों। तो इस ग्राउंड पर हाई स्कोरिंग मैच तो होगा, लेकिन ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि इस ग्राउंड पर अभी तक 190 के ऊपर इस सीजन एक भी मुकाबले में स्कोर नहीं गया है दोस्तों। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं रिसेंट के जो तीन पिछला मुकाबला इस ग्राउंड पर खेला गया इसके स्टैट्स के ऊपर। तो दोस्तों जो पिछला मुकाबला 12 मार्च को खेला गया जिसमें मुल्तान 185 रन की टारगेट दी थी, जो कि टारगेट दोस्तों क्वेटा ग्लेडिएटर चेज नहीं करने पाया और मुल्तान सुल्तान की टीम 79 रन से इस ग्राउंड पर जीत दर्ज की थी, जिसमें फास्ट बॉलर को मिला था 9 विकेट और स्पिनर्स को 4 विकेट। और उससे पहले पेशावर जालिम इस ग्राउंड पर दो रन से जीता था, जिसमें फास्ट बॉलर को भी काफ़ी मदद मिली थी, छः विकेट लिए थे और स्पिनर्स तीन विकेट। और उससे पहले 10 मार्च को क्वेटा ग्लेडिएटर्स यहाँ पर लाहौर की टीम को छः विकेट से हराए थे। तो दोस्तों रिसेंट के जो तीन मुकाबले हुए हैं उसमें से दो मुकाबला पहले बैटिंग करते हुए टीम जीती है और मुल्तान सुल्तान की भी टीम इस ग्राउंड पर अच्छा परफॉर्मेंस करती है और दोस्तों पेशावर जालिम की भी टीम इस ग्राउंड पर अच्छा परफॉर्मेंस करती है। तो इस ग्राउंड पर फास्ट बॉलर के साथ साथ स्पिनर्स को भी मदद मिलते हुए दिखेगी दोस्तों।
अब इसके बाद डायरेक्ट आगे बात कर लेते हैं वीडियो में बढ़ने से पहले कि जो लोग भी Telegram पर नहीं जुड़े हैं जल्द से जल्द जुड़ जाइए, लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यहाँ पर आप सभी को टॉस के बाद बिल्कुल फ्री में टीम्स मिलेगी और दोस्तों आईपीएल भी आ रही है तो आईपीएल में शानदार गिवअवेज की वीडियो भी आपको देखने को मिलेगी, तो नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर दीजिएगा दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके। और मैं आप लोग से ज़्यादा कुछ नहीं मांगता, बस दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के ऊपर। तो दोस्तों दोनों टीम्स के बीच अभी तक पीएसएल के इतिहास में पंद्रह मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से मुल्तान की टीम दस बार बाजी मारी है और पेशावर जालिम की टीम मात्र पाँच बार। तो यहाँ पर हेड टू हेड में कहीं ना कहीं मुल्तान तो अच्छा परफॉर्मेंस करता ही है, लेकिन इंटरेस्टिंग और चौंकाने वाली बात यह है कि इस सीजन दोनों के टीम दोनों टीम्स के बीच दो मुकाबले खेले गए हैं, दोनों का दोनों मुकाबला पेशावर जालिम की टीम जीती है, एक चार रन से और एक पाँच रन से। ये जो मुकाबला खेला गया है इस मुकाबले की हेड टू हेड रिकॉर्ड्स भी अभी आगे हम लोग देखेंगे। रिसेंट परफॉर्मेंस देख सकते हैं कि पिछला मुकाबला मुल्तान सुल्तान की टीम क्वेटा ग्लेडिएटर्स को इसी ग्राउंड पर हरा कर आ रही है और वहीं पेशावर जालिम की टीम रिसेंट का तीनों मुकाबले जीतते हुए आ रही है और बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। अब इसके बाद आगे बात कर लेते हैं दोस्तों डायरेक्ट यहाँ पर जो दो मुकाबले इसी सीजन दोनों टीम्स के बीच खेले गए हैं उस मुकाबले में कौन-कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस किए थे, तो इसके आधार पर आप सभी को टीम बनाने में थोड़ी सी आसानी होगी और ख़ास करके कैप्टन वाइस कैप्टन सेलेक्ट करने में। तो सबसे पहले बैटिंग सेक्शन से बात करें तो मुल्तान की तरफ से देखा जाए तो यासिर खान एक मुकाबले खेले थे, तिरालीस रन बनाए थे। मोहम्मद रिजवान का दोस्तों उतना खास कुछ परफॉर्मेंस रहा नहीं है। पेशावर जालिम के खिलाफ एक मुकाबले में जीरो पर आउट हो गए थे और एक मुकाबले में मात्र बत्तीस रन बनाने पाए थे। और वहीं रिजा हैंड्रिक्स एवरेज परफॉर्मेंस रहा था इनका भी। डेविड मलान एक मुकाबले में उन्नीस रन बनाए थे और एक मुकाबले में बावन रन। खुशदिल शाह फ्लॉप रहे थे। इफ्तिकार अहमद अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं, साठ रन बनाए थे और लो ऑर्डर से क्रिस जॉर्डन तीस रन और तैयब ताहिर छब्बीस रन। तो देखा जाए तो मुल्तान के जितने भी बैट्समैन हैं सारे बैट्समैन लगभग मतलब डेविड मलान और यासिर खान को छोड़कर और इफ्तिकार अहमद को छोड़कर फ्लॉप ही रहे हैं पेशावर जालिम के खिलाफ। और वहीं दोस्तों पेशावर जालिम की तरफ से सईम अयूब बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में दिखे हैं, छियालीस रन बनाए थे दोस्तों। बाबर आजम भी चौंसठ रन और इकतीस रन और हसीबुल्ला खान इकतीस रन और सैंतीस रन बनाए हैं। तो दोस्तों पेशावर की तरफ से बाबर आजम और सईम अयूब और हसीबुल्ला खान को आपको लेकर चलना है। आप लोग गौर कर रहे होंगे कि दोस्तों पेशावर के टॉप ऑर्डर के बैट्समैन ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं और मुल्तान सुल्तान के लो ऑर्डर के बैट्समैन, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और वहीं बात कर लेते हैं तो लो ऑर्डर के पेशावर जालिम के जो बैट्समैन हैं वो दोस्तों थोड़ा बहुत योगदान दिए हैं, जैसे तेईस रन तेईस रन दो मुकाबले में बनाए हैं रोमन पॉयल, तो इस मुकाबले के लिए भी इंपॉर्टेंट रहेंगे। और बॉलिंग से बात करें तो दोस्तों दोनों बॉलर्स दोनों टीम्स के बॉलर्स बेहतरीन परफॉर्मेंस किए हैं। मुल्तान की तरफ से डेविड विली को दो मुकाबले में दो विकेट मिली, मोहम्मद अली को दो विकेट और यहाँ पर उसामा मीर को दो मुकाबले में पाँच विकेट मिली, तो इस मुकाबले में वो उसामा मीर इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। क्रिस जॉर्डन को दो विकेट मिली।
और वहीं दोस्तों पेशावर जालिम की तरफ से बात करें तो आरिफ याकूब को तीन विकेट, ल्यूक वुड को दो विकेट दो मुकाबले में, और नवीन उल हक को तीन विकेट मिली दोस्तों, सलमान इरशाद को दो विकेट और नीचे से दोस्तों यहाँ पर आमिर जमल को दो विकेट और मुमताज़ को एक विकेट। तो दोस्तों कहीं ना कहीं यहाँ पर बैट्समैन में मुल्तान की टीम थोड़ी सी कमज़ोर रही है, बॉलिंग से मुल्तान की टीम अच्छा परफॉर्मेंस की है और पेशावर जालिम की टीम तो परफॉर्मेंस कर ही रही है। तो कांटे की टक्कर हुई थी दोस्तों, चार पाँच रन से ही जीती थी, तो चार पाँच रन उतना मायने नहीं रखता है, लेकिन फिर भी तो जीती थी टीम। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हेड टू हेड रिकॉर्ड्स। अब इसके बाद आगे डायरेक्ट बात कर लेते हैं मुल्तान सुल्तान की क्या रहेगी इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों इधर से आप सभी को ओपनिंग करते हुए दिखेंगे मोहम्मद रिजवान के साथ यासिर खान, फिर उस्मान खान, उसके बाद जॉनसन और चार्ल्स, क्योंकि दोस्तों पिछले मुकाबले में भी अर्धशतक लगाए थे तो ये अच्छे फॉर्म में है, तो हो सके इनको बैठाया ना जाए। फिर Iftikhar Ahmed, Tayyab Tahir, Chris Jordan, David Willey, Usama Mir, Abbas Afridi और मोहम्मद अली। तो ये रहेगी दोस्तों यहाँ पर मुल्तान सुल्तान की प्लेइंग इलेवन, और जो भी बदलाव हो सकते हैं वो मैं आपको Telegram पर अपडेट करूँगा और बाकी रिलेटेड न्यूज़ भी। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं दोस्तों इन सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड्स तो हम लोग देख ही लिए, रिसेंट परफॉर्मेंस भी यहाँ पर जान लेते हैं। तो मोहम्मद रिजवान पिछले मुकाबले में इसी ग्राउंड पर उनसठ रन बनाकर आ रहे हैं, तो बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में है। भले ही हेड टू हेड में इनका उतना अच्छा रिकॉर्ड ना रहा हो, लेकिन इस ग्राउंड पर रिसेंट के ज़्यादातर मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं। और इस सीजन दोस्तों चार मुकाबले में इन्होंने अर्धशतक लगाया है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। और यासिर खान की बात करें तो दोस्तों इनका हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड है और पिछले कुछ मुकाबले से ये भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। पिछले मुकाबले में बारह रन बनाए थे, उससे पहले तैंतीस रन और तिरालीस रन। लेकिन दोस्तों इनको बहुत ही कम लोग ले रहे हैं, इनको ज़्यादा कोई ले नहीं रहा। तो ये दोस्तों आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं। तो आपको इनको ज़्यादातर ग्रैंड लीग में फोकस करना है, क्योंकि कंटिन्यूअस ये अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर रहे हैं। उस्मान खान की बात करें तो दोस्तों बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में अभी तक दो शतक लगा चुके हैं लगातार। पिछले मुकाबले में मात्र इक्कीस रन बनाने पाए थे, लेकिन बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में है। तो टॉप ऑर्डर से आपको मोहम्मद रिजवान और उस्मान खान को लेकर चलना है दोस्तों अपनी टीम में। उसके बाद मिडिल ऑर्डर से बात करें तो जॉनसन चार्ल्स दोस्तों पिछले मुकाबले में आठ शतक की पारी खेले थे, तिरपन रन बनाए थे और उससे पहले बयालीस रन। तो अभी तक दो ही मुकाबले खेले हैं इस सीजन, दोनों मुकाबले में दोस्तों बहुत ही बेहतरीन अपना परफॉर्मेंस किए हैं। तो इनको कम ही चांस है कि बैठाया जाएगा और अगर ये खेलते हैं तो आप लोगों के लिए डिफरेंशियल पिक के तौर पर बहुत ही बेहतरीन होंगे, क्योंकि ज़्यादा नीचे बैटिंग करने भी नहीं आते हैं, सेकेंड डाउन बैटिंग करते हैं। तो इनको आप लोग स्मॉल लीग के साथ साथ ग्रैंड लीग में भी ले सकते हैं। इफ्तिकार अहमद की बात करें तो बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है, थर्ड डाउन आते हैं। पिछले मुकाबले में बीस रन ही बनाने पाए थे, उससे पहले तेरह रन और उससे पहले साठ रन। तो कभी-कभी बॉलिंग भी कराते हैं दोस्तों, लेकिन इनको तभी लेना है जब दोस्तों मुल्तान सुल्तान की टीम टॉस हार जाती हार जाएगी, उसी हिसाब से आपको इनको अपनी टीम में रखना है।
नहीं तो इनकी जगह पर आप लोग जॉनसन चार्ल्स को ले सकते हैं। क्रिस जॉर्डन की बात करें तो ये आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं, क्योंकि बैटिंग से भी ज़्यादातर मुकाबले में नॉट आउट रहे हैं और बॉलिंग से तो विकेट ले ही रहे हैं, तो क्रिस जॉर्डन भी आप लोग के लिए स्मॉल लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तैयब ताहिर केवल ग्रैंड लीग के लिए और डेविड मिलर को आप लोग एज अ बॉलर ले सकते हैं क्योंकि बॉलिंग अच्छी करा रहे हैं। और जो प्लेयर बेंच पर बैठे हुए हैं जैसे डेविड मलान हो गए, खुशदिल शाह हो गए, तो इनमें से जो भी खेलेगा आप लोगों को बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से सिलेक्ट करना है, जो कि मैं आपको Telegram पर अपडेट करूंगा। अब इसके बाद बात कर लेते हैं मुल्तान सुल्तान के बॉलर्स के ऊपर। तो बॉलिंग सेक्शन से देखिएगा तो अब्बास अफरीदी बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में है और उसामा मीर, तो ये दोनों बॉलर्स को आपको अपनी टीम में रखना ही रखना है, और ख़ास करके डेविड विली को और क्रिस जॉर्डन को। तो कहीं ना कहीं देखिएगा तो मुल्तान के ज़्यादातर बॉलर्स फिलहाल अच्छे फॉर्म में हैं। रिसेंट परफॉर्मेंस इनका अच्छा रहा है पेशावर जालिम के बॉलर से कंपेयर किया जाए तो। तो इस मुकाबले में थोड़ी सी आपको कन्फ्यूजन होगी बॉलर्स को सेलेक्ट करने में, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था। तो अब्बास अफरीदी रिसेंट के दो मुकाबले में पाँच विकेट लिए हैं और हेड टू हेड में भी अच्छा रिकॉर्ड है, तो इनको आपको अपनी टीम में रखना ही रखना है। बाकी दोस्तों उसामा मीर बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में है, पिछले मुकाबले में तीन विकेट मिली। डेविड विली को एज अ आपको ऑलराउंडर लेकर चलना है क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर लेते हैं, तो इन तीनों को आपको अपनी टीम में रखना ही रखना है दोस्तों। यहाँ पर चाहे स्मॉल लीग की टीम बना रहे हो चाहे ग्रैंड लीग की टीम। और वहीं क्रिस जॉर्डन की बात करें तो पिछले मुकाबले में इनको विकेट नहीं मिली थी, तो एज अ बैट्समैन भी आप लोग इनको ले सकते हैं जब मुल्तान सुल्तान की टीम टॉस हारेगी तब। अगर मुल्तान की टीम टॉस जीतती है तो ये उतने इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, नहीं रहेंगे। मोहम्मद अली की बात करें तो ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादातर इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि विकेट तो ले रहे हैं लेकिन बीच बीच में इनका जीरो विकेट भी है। इफ्तिकार अहमद एज अ दोस्तों बैट्समैन ले सकते हैं जब मुल्तान की टीम टॉस हारेगी तो, क्योंकि यहाँ पर टॉस बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ज़्यादातर प्लेयर्स अच्छे फॉर्म में हैं, खास करके ऑलराउंडर्स और बॉलर्स। तो यहाँ पर कुछ थोड़ी सी कन्फ्यूजन आपको होगी ही। बाकी आफ्ताब इब्राहिम और शहनवाज धानी का मैंने रिकॉर्ड नीचे लिख रखा है जो कि रिसेंट के कुछ मुकाबले खेले हैं, तो देख सकते हैं। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं पेशावर जालिम की क्या रहेगी इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों इधर से आपको सैम अयूब के साथ बाबर आजम ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, फिर मोहम्मद हैरिस, फिर यहाँ पर Cadmore, Hasibullah Khan, Rovman Powell, Aamir Jamal, Luke Wood, Naveen ul Haq, फिर मेहरान मुमताज़ और खुर्रम शहजाद। तो दोस्तों ये रहेगी प्लेइंग इलेवन और जो भी बदलाव होगा मैं आपको अपडेट जरूर करूंगा दोस्तों Telegram पर। अब इसके बाद बात कर लेते हैं पेशावर जालिम के सारे बैट्समैन के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो सबसे पहले बैट्समैन पर नज़र डाले जाएं दोस्तों, टॉप ऑर्डर के ओपनिंग बैट्समैन सैम अयूब और बाबर आजम बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में हैं। पिछले मुकाबले में इक्यावन रन बनाए दोस्तों और उससे पहले तिरपन रन, फिर चौंसठ रन, तो लगातार तीन मुकाबले से इसी ग्राउंड पर लगभग अर्धशतक बनाते हुए आ रहे हैं और उससे पहले भी बनाए हैं दोस्तों, और हेड टू हेड में भी इनका अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। सैम अयूब की बात करें तो इनका भी परफॉर्मेंस देख सकते हैं, अट्ठासी रन इस सीजन, अड़तीस रन, बयालीस रन, छियालीस रन, तीस रन और पिछले मुकाबले में उन्नीस रन की पारी खेले।
तो सईम अयूब और बाबर आजम को अपनी टीम में रखना ही रखना है दोस्तों। मोहम्मद हैरिस को आप लोग ड्रॉप कर सकते हैं क्योंकि बैटिंग ऑर्डर तो टॉप ऑर्डर में ही है, लेकिन दोस्तों उतने खास अभी तक बैटिंग नहीं की है और पिछले मुकाबले में भी फ्लॉप रहे थे, मात्र तेरह रन बनाने पाए थे। फिर टॉम कैडमोर की बात करें तो ये भी फ्लॉप रहे थे, नौ रन ही बनाने पाए थे, लेकिन ये ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं क्योंकि उससे पहले तैंतीस रन की पारी खेले थे, थोड़ा सा लंबा स्कोर कर सकते थे लेकिन जल्दी आउट हो गए। तो दोस्तों टॉम कैडमोर आप लोग के लिए ग्रैंड लीग के लिए डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं। हसीबुल्ला खान भी उतने इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगे क्योंकि ये भी लगातार दो तीन मुकाबले से फ्लॉप चल रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मोहम्मद हैरिस, टॉम कैडमोर और हसीबुल्ला खान, इन तीनों में से आपको एक को लेकर चलना है। तीनों में से एक इस मुकाबले में ज़रूर अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे मेरे हिसाब से। जहां तक लग रहा है टॉम कैडमोर इस मुकाबले में अच्छा खेल सकते हैं। फिर रोमन पॉयल को आपको लेकर चलना है क्योंकि इनका मिडल ऑर्डर के ज़्यादातर बैट्समैन फ्लॉप चल रहे हैं और लो ऑर्डर से रोमन पॉयल हर मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं। तेईस रन, अट्ठाईस रन और पिछले मुकाबले में तीस रन की पारी खेले थे। और Aamir Jamal as a grand league में ही इनको आपको लेना है ज़्यादातर। और आसिफ अली का रिकॉर्ड मैंने लिख रखा है जो कि इस मुकाबले में खेल सकते हैं। पॉल वॉल्टर भी खेल सकते हैं। जो भी बदलाव होगा मैं आपको Telegram पर अपडेट करूंगा। अब इसके बाद बात कर लेते हैं बॉलर्स की। तो दोस्तों पिछले मुकाबले में पेशावर जालिम के भी बॉलर्स ने शानदार बॉलिंग कराई थी। दोनों टीम्स के बॉलर्स अच्छे फॉर्म में हैं। तो इधर से आपको ज़्यादातर टॉप ऑर्डर के बॉलर्स को लेकर चलना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको ल्यूक वुड को लेना है अपनी टीम में। उसके बाद नवीन उल हक को बहुत ही कम लोग ले रहे हैं, तो इस मुकाबले के लिए नवीन उल हक डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं जो कि पिछले मुकाबले में दो विकेट लिए हैं। तो नवीन उल हक को भी आप लोग एज अ स्मॉल लीग में डिफरेंशियल पिक के तौर पर ले सकते हैं। आमिर जमल केवल ग्रैंड लीग के लिए पिछले मुकाबले में तो विकेट मिली है लेकिन उतने एक्सपीरियंस नहीं है, तो इनको आपको ग्रैंड लीग में ज़्यादातर लेकर चलना है। सईम अयूब को तो आप लोग लेंगे ही क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे, ओपनिंग करेंगे। फिर एम मुमताज़ ग्रैंड लीग के लिए और के एस आज़ाद को पिछले मुकाबले में दो विकेट मिली, ये भी ज़्यादातर ग्रैंड लीग के लिए ही वो ऑप्शन रहेंगे। तो दोस्तों पेशावर की तरफ से आपको ज़्यादातर फोकस करना है ल्यूक वुड पर, नवीन उल हक पर और सईम अयूब पर। इन तीनों बॉलर्स पर आपको ज़्यादा फोकस करना है क्योंकि कंटिन्यूस बॉलिंग करा रहे हैं और विकेट ले रहे हैं। आमिर जमल ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, मुमताज़ ग्रैंड लीग के लिए और के एस आज़ाद ग्रैंड लीग के लिए। और यहाँ पर आरिफ याकूब जो कि खेल सकते हैं, रिसेंट में पाँच विकेट, तीन विकेट, चार विकेट भी ले चुके हैं। हेड टू हेड में भी अच्छा रिकॉर्ड है लगभग, तो इस मुकाबले के लिए आरिफ याकूब बेस्ट हो सकते हैं अगर खेलेंगे तो। बाकी का मैंने यहाँ पर रिसेंट रिकॉर्ड लिख रखा है, जो प्लेयर नहीं खेल रहे हैं बेंच पर बैठे हुए हैं वो भी आप लोग देख सकते हैं। तो ये होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी पूरी डिटेल एनालिसिस। अब इसके बाद हम लोग डायरेक्ट बात कर लेते हैं अब टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम लोग बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो अभी तक आप सभी लोग हमारी वीडियो देख रहे होंगे और आपको हमारी एनालिसिस अच्छी लगी हो तो मैं आप लोग से ज़्यादा कुछ नहीं मांगता, बस दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। और चैनल पर दोस्तों पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आगे के सारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिले। और मैं आप लोग से बस यही चाहता हूं दोस्तों कि Telegram पर भी जुड़ जाइएगा, क्योंकि Telegram पर जुड़ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फिलहाल तो मुझे पता नहीं है कौन सी टीम टॉस जीतेगी, तो Telegram पर आप सभी को टॉस के बेसिस पर बेहतरीन टीम प्रोवाइड की जाएगी। विकेट कीपर सेक्शन से आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे दोस्तों, मोहम्मद रिजवान और उस्मान खान मुल्तान की तरफ से, और यहाँ पर मोहम्मद हैरिस और हसीबुल्लाह खान पेशावर जालिम की तरफ से। तो ये दोनों का भी बैटिंग ऑर्डर लगभग टॉप ऑर्डर में ही है, लेकिन फिर भी दोनों प्लेयर्स फ्लॉप चल रहे हैं, तो इन दोनों पर आपको ज़्यादातर ग्रैंड लीग में फोकस करना है। फिलहाल के लिए दोस्तों जो मैं टीम बना रहा हूँ ये सेफ टीम रहेगी, स्मॉल लीग की टीम रहेगी इस वीडियो के हिसाब से। तो दोस्तों यहाँ पर मैं मोहम्मद रिजवान और उस्मान खान को लेकर चल रहा हूँ, जो कि बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में है। अब इसके बाद बैटिंग सेक्शन से दोस्तों रिजा हैंड्रिक्स तो कोई न्यूज़ नहीं है इनको लेकर, तो बाबर आजम को यहाँ पर हम लोग सबसे पहले लेकर चलेंगे। उसके बाद यहाँ पर जे चार्ल्स को, क्योंकि जे चार्ल्स अभी तक इस सीज़न दो ही मात्र मुकाबले खेले हैं और दो मुकाबले में एक मुकाबले में 40 प्लस स्कोर किए हैं और एक मुकाबले में दोस्तों 50 प्लस। तो दोस्तों मात्र दो मुकाबले खेले हैं और बेहतरीन परफॉर्मेंस अपना दिए हैं, तो इनको चांस रहेगी कि इस मुकाबले में टीम खिलाएगी क्योंकि बड़ा मुकाबला है। तो दोस्तों जोनाथन चार्ल्स को यहाँ पर लेकर चलेंगे और बाबर आजम को, मात्र दो बैट्समैन को लेंगे। रोमन पॉइल को आप लोग ले सकते हैं जब पेशावर जालिम की टीम टॉस हारेगी तो, क्योंकि दोस्तों आप सभी को बता दूं कि पेशावर जालिम के दोनों ओपनर्स बहुत ही अच्छे फॉर्म में हैं, इनका मिडल ऑर्डर पूरा वीक चल रहा है और लो ऑर्डर से रोमन पॉइल आकर पारी संभाल लेते हैं, तो लो ऑर्डर में आते हैं बैटिंग करने, इसीलिए इनको फिलहाल मैं नहीं ले रहा हूं। और नीचे से बात करें तो दोस्तों इस मुकाबले के लिए मैंने आपको बता ही दिया, टॉम कैडमोर इंपॉर्टेंट पिक हो सकते हैं डिफरेंशियल। बाकी तैयब ताहिर और यहाँ पर वाई खान का रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है, बैटिंग ऑर्डर भी नीचे है, तो इनको इग्नोर करके चलेंगे। अब ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो सबसे ज़्यादा आप सभी को बॉलिंग सेक्शन में कन्फ्यूजन हो रही होगी, वो भी अभी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन से श्याम आयूब को लेकर चलेंगे, बैटिंग बॉलिंग दोनों कराएंगे और लगभग 100% लोग इनको ले ही लिए हैं। उसके बाद दोस्तों इफ्तिकार अहमद को ना लेकर यहाँ पर हम लोग क्रिस जॉर्डन को लेंगे और अमर जमील को लेंगे, क्योंकि क्रिस जॉर्डन दोस्तों भले पिछले मुकाबले में विकेट ना मिली हो, लेकिन बॉलिंग चार ओवर कराएंगे और बैटिंग से भी हर मुकाबले में पंद्रह सोलह रन not out रह के बना ही ले रहे हैं। और आमिर जमल मेरे हिसाब से पिछले कुछ मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं, तीन दोनों को यहाँ पर हम लोग लेकर चलेंगे और बाकी कोई ऑलराउंडर्स यहाँ पर बेहतरीन नहीं रहेंगे। इफ्तिकार अहमद को आप लोग तभी ले सकते हैं जब मुल्तान की टीम टॉस हारेगी तो, क्योंकि बॉलिंग से तो विकेट नहीं मिल रही है और बैटिंग से दोस्तों उतने अच्छे फॉर्म में नहीं है, बैटिंग ऑर्डर भी बैटिंग से अच्छे फॉर्म में है लेकिन बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा नीचे है दोस्तों। अब इसके बाद बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर आप सभी को सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन हो रही होगी, तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग लेकर चलेंगे दोस्तों मुल्तान की तरफ से उसामा मीर को, उसके बाद नीचे से लेंगे डेविड विली को। दो यहाँ पर दोस्तों लेंगे उसामा मीर और डेविड विली कंपलसरी रहेंगे क्योंकि इनका हेड टू हेड भी रिकॉर्ड अच्छा है और पिछले मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस करके भी आ रहे हैं। अब इसके बाद पेशावर जालिम की तरफ से दोस्तों ल्यूक वुड को लेकर चलेंगे क्योंकि बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में है। अब दोस्तों बचे एक प्लेयर, तो एक प्लेयर दोस्तों यहाँ पर आप लोग टॉस के हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं। अगर दोस्तों पेशावर जालिम की टीम टॉस जीतेगी तो यहाँ पर आप सभी लोग नवीन उल हक को ले सकते हैं, और अगर दोस्तों मुल्तान सुल्तान की टीम टॉस जीतेगी तो यहाँ पर आप लोग अब्बास अफरीदी नहीं तो एम अली मोहम्मद अली को यहाँ पर ले सकते हैं दोस्तों।
तो इन दोनों प्लेयर्स में से आप लोग ले सकते हैं। टॉस के हिसाब से फिलहाल मैं यहाँ पर एम मोहम्मद अली को लेकर चल रहा हूँ। तो ये रहेगी दोस्तों टीम कॉम्बिनेशन। चार मैंने यहाँ पर बॉलर लिया है, तीन ऑलराउंडर, दो बैट्समैन और दो wicket keeper. Captain vice captain की बात करें तो यहाँ पर सबसे सेफ ऑप्शन रहेंगे बाबर आजम, नहीं तो सैम आयूब। सैम आयूब को भी कर सकते हैं क्योंकि अगर बैटिंग से फ्लॉप रहते हैं तो बॉलिंग करा लेते हैं, और आप सभी लोग बाबर आजम को भी कर सकते हैं। तो इन दोनों में से मैं किसी एक को बनाऊंगा। फिलहाल के लिए मैं बाबर आजम को कैप्टन लेकर चल रहा हूं और वाइस कैप्टन भी आप लोग यहाँ पर सैम आयूब को कर सकते हैं, लेकिन मोहम्मद रिजवान मेरे वाइस कैप्टन रहेंगे और उसामा मीर को भी कर सकते हैं। तो ये रहेगी दोस्तों टीम कॉम्बिनेशन। अब बात कर लेते हैं टीम की प्रीव्यू के ऊपर। तो दोस्तों ये रहने वाली यहाँ पर हमारी टीम कॉम्बिनेशन। ज़्यादातर मैंने यहाँ पर बैट्समैन को नहीं लिया है, ऑलराउंडर्स और बॉलर्स पर मैं फोकस कर रहा हूँ क्योंकि दोनों टीम्स के बॉलर्स अच्छे फॉर्म में हैं और ज़्यादातर ऑलराउंडर्स मतलब ज़्यादातर मिडल ऑर्डर का बैट्समैन अनफॉर्म में है दोस्तों। तो यहाँ पर मैं कैप्टन लेकर चल रहा हूँ बाबर आजम को क्योंकि बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में है, लगातार पिछले तीन मुकाबले से अर्धशतक बना रखे आ रहे हैं। और वाइस कैप्टन मोहम्मद रिजवान को लेकर चल रहा हूँ। भले ही दोस्तों मोहम्मद रिजवान का हेड टू हेड में उतना अच्छा रिकॉर्ड ना रहा हो दोस्तों पेशावर जालिम के खिलाफ इस सीजन, लेकिन रिसेंट में शतक लगाते हुए आ रहे हैं और, और अर्धशतक भी। तो इस मुकाबले के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन मेरे हिसाब से ओपनर्स रहने वाले हैं। फिर यहाँ पर जोनाथन चार्ल्स को मैं ले रहा हूँ मुल्तान की तरफ से, और यहाँ पर मतलब उस्मान खान को जो कि दो शतक लगा चुके हैं लगातार, और वहीं सैम आयूब को ले रहा हूँ जो कि बाबर आजम के साथ ओपनिंग करेंगे ऑलराउंडर से। फिर क्रिस जॉर्डन और यहाँ पर आमिर जमल को ले रहा हूँ। तो क्रिस जॉर्डन और आमिर जमल मेरे हिसाब से इस मुकाबले के लिए डिफरेंशियल पिक रहेंगे दोनों ऑलराउंडर्स। यहाँ पर दोस्तों आप लोग इन दोनों की जगह पर आप चाहें तो एक से हटाकर आप लोग इफ्तिखार अहमद को भी रख सकते हैं, लेकिन इफ्तिखार अहमद को रिसेंट के चार पाँच मुकाबले से विकेट नहीं मिली और बैटिंग से भी उतना मौका नहीं मिला, इसलिए दोस्तों मैंने यहाँ पर क्रिस जॉर्डन और आमिर जमल को रखा हुआ है। बॉलिंग से मैं उसामा मीर को ले रहा हूँ, ल्यूक वुड को, मोहम्मद अली को और यहाँ पर डेविड विली को। तो टॉस के हिसाब से दोस्तों यहाँ पर मैं एक चेंजेस ये करूँगा कि दोस्तों यहाँ पर मैं एम मोहम्मद अली की जगह पर मैं ले सकता हूँ दोस्तों नवीन उल हक को, जो कि पिछले मुकाबले में दो विकेट लिए हैं और हेड टू हेड में भी अच्छा रिकॉर्ड है। तो दोस्तों फिलहाल मुझे पता नहीं है कौन सी टीम टॉस जीतेगी, तो आप सभी लोग टेलीग्राम पर जरूर जुड़ जाइएगा। लिंक मैंने टेलीग्राम चैनल का डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहीं पर आपको टॉस के बाद फाइनल टीम मिलेगी। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और अगर आपको इस मुकाबले के ऊपर ग्रैंड लीग की भी स्पेशल वीडियो चाहिए जिसमें मैं आप सभी के लिए छः ग्रैंड लीग की टीम्स दूंगा, तो आप लोग कमेंट करके बताइए, वो भी मैं वीडियो अपलोड कर दूंगा। धन्यवाद दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही।